हेलो एवरीवन, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो आज के लेक्चर में हमारा टॉपिक है attitude of planes and lines, जिसमें आज हम कवर करेंगे सिर्फ एटीट्यूड ऑफ प्लेन्स। अगर आपको इसका pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर आप जाकर telegram channel ज्वाइन कर लें, आपको वहाँ पर ही डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा pdf। ओके, सो आज हमारा लेक्चर नंबर 4 है, तो हम पढ़ने वाले हैं इस भाई साहब का एटीट्यूड के बारे में। देख रहे हैं कैसे आंख मार रहा है, चुक चुक आंख मारा। <laughs> ओके, तो भाई का एटीट्यूड देख रहे हो ना, इसके बारे में, भाई का एटीट्यूड के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो सपोज करो आप अगर फील्ड एक्सप्लोरेशन करने गए हो, मतलब कॉलेज की तरफ से कहीं आप टूर पे गए हो, वहाँ पर ही आप फील्ड एक्सप्लोरेशन के लिए, मतलब इस फील्ड टूर के लिए आप गए हैं, तो वहाँ पर ही आपके मास्टर लोग आपसे बोल सकते हैं कि इसका देखिए ये यहाँ पर ही बेडिंग प्लेन मौजूद है, यहाँ पर ही फोलिएशन हुआ है, ये फॉल्ट मौजूद है, इसका डिप निकालो, स्ट्राइक निकालो, कंपास पकड़ा देंगे, चलाने आता नहीं है भले ही, हम्म, लेकिन पकड़ा देंगे, निकालो। तो उतने अच्छे तरीके से हमें समझ में आता नहीं है, तो इसको अच्छे तरीके से आज हम समझेंगे कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, बेसिक ही समझेंगे, ठीक है, बेसिक बेसिक पूरा जो चीज़ है उसको अच्छे तरीके से हम समझेंगे। तो हम फील्ड जब एक्सप्लोर करते हैं तो हमें बहुत सारे अलग-अलग फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो हमें फील्ड एक्सप्लोरेशन के दौरान हमें कुछ ज्योमेट्रिकल फिगर्स देखने को मिलते हैं, किस फॉर्म में, प्लेन्स और लाइंस के फॉर्म में। हमें कुछ ज्योमेट्रिकल फिगर्स देखने को मिलते हैं, किसमें, प्लेन्स और एक लाइंस के फॉर्म में, ठीक है, समझ गए, क्लियर है। फिर तो ये प्लेन्स होते क्या हैं, जैसे हमारा बेडिंग प्लेन हो गया, फोलिएशन प्लेन हो गया, एक्सियल सरफेस हो गया, इस टाइप का हमें यहाँ पर ही प्लेनर स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। और फिर जैसे लिम्ब, जॉइंट, फॉल्ट, ये सब मौजूद हो गया। फिर लीनियर स्ट्रक्चर एलिमेंट्स का जैसे हम बात करें तो वहाँ पर हमें hinge line of fold, intersection lineation produced by intersection of planar elements, mineral का मिनरल का लिनिएशन, स्लिक एंड साइड का लिनिएशन, ठीक है, कहाँ पर, फॉल्टेड सरफेस में। तो ये सब हमारा एग्जाम्पल क्या है, हमारा लीनियर स्ट्रक्चर एलिमेंट का है। I know आपको अच्छे तरीके से समझ में नहीं आ रहा होगा अभी तक उतने अच्छे तरीके से, बस ये जाने रहिए कि यहाँ पर कैसा कैसा होता है। तो फिर हमारा सबसे बेसिक यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अब एटीट्यूड ऑफ प्लेन के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें एटीट्यूड क्या होता है उसके बारे में जानना जरूरी है। हम्म, ना आपका एटीट्यूड ना मेरा एटीट्यूड, किसका एटीट्यूड, हमारे भाई साहब का एटीट्यूड। तो अगर टेक्निकल भाषा में पूछा जाए तो एटीट्यूड क्या होता है, ये एक टर्म है जिससे हम जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर का ओरिएंटेशन के बारे में पता लगा सकते हैं in both planar and linear features. अभी भी समझ में नहीं आ रहा होगा, ठहरिए ठहरिए, अच्छे तरीके से समझ में आएगा। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा कॉमेडी भाषा में देखते हैं कि भाई साहब अगर, अगर आपको किसी चीज़ का एटीट्यूड जानना है, भाई साहब उसका कैसा एटीट्यूड है, तो आपको बस दो चीज़ का ज़रूरी जानना पड़ चाहिए, मतलब दो चीज़ आपको पता रहना चाहिए। सबसे पहले कि भाई साहब आजकल मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है, ठीक है, कौन सा भाई साहब का ट्रेंड है तो उस पर वो छाया हुआ है, ठीक है। और फिर भाई साहब कितने अच्छे से ठुमका लगा पा रहे हैं, मतलब टिकटॉक वाले इंक्लिनेशन कर रहे हैं, मतलब कितना ठुमका, <laughs> ठीक है, तो उससे आप यहाँ पर पता लगाइए। सो जो के पार्ट, हम्म, तो फिर अगर भाषा में ऐसे देखा जाए तो एटीट्यूड के हमारे दो कंपोनेंट होते हैं, एक ट्रेंड और एक इंक्लिनेशन। याद हो गया आपको, एटीट्यूड का दो कंपोनेंट होता है, कौन कौन सा, पहला है ट्रेंड, दूसरा है इंक्लिनेशन। तो आखिर ये ट्रेंड होते क्या हैं? कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन, ध्यान दीजिए क्या बोल रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल कैसा होता है, ऐसा, वर्टिकल ऐसा होता है, तो मर्जी सोचिएगा मत ऐसा, तो हॉरिजॉन्टल लाइन, कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन का डायरेक्शन है, सपोज इस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे, इसको ट्रेंड बोलते हैं। और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको स्पेसिफाई करने के लिए हमारा दो चीज़ का ज़रूरत होता है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन को स्पेसिफाई करने के लिए मेनली हमें, मतलब उसको क्या है कैसे है उसको स्पेसिफाई करने के लिए हमें दो चीज़ का ज़रूरत होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये हमारा कौन कौन सा, एजीम्यूथ और बियरिंग, ठीक है। आपको यहाँ पर ही आपके फील्ड टूर में जब जाइएगा तो आपके सर लोग बोल सकते हैं इसको एजीम्यूथ फॉर्म में लिखो, बियरिंग फॉर्म में लिखो स्ट्राइक को, तो आपको वहाँ पर ही आना चाहिए। तो उसको अच्छे तरीके से सुनिएगा, एजीमुथ और बियरिंग आखिर लिखते कैसे हैं, आखिर होता क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं बियरिंग आखिर होता क्या है। तो बियरिंग क्या होता है, एक क्वाड्रेंट के अंदर, क्वाड्रेंट आप समझ रहे हैं ना, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, इसको चार भाग में डिवाइड कर देंगे, हम्म, तो हमारा ये क्या हो गया, चार तो क्वाड्रेंट हो गया। हम्म, तो उसी तरीके से एक क्वाड्रेंट के अंदर हमारा लाइन का जो भी हमारा लाइन मौजूद है, लाइन कौन सी, इतना कौन सा मौजूद है, 45 डिग्री का लाइन मौजूद है ना, देख रहे हैं, मतलब ये स्ट्राइक देख रहे हैं, ये स्ट्राइक हमारा है। तो ये जो हमारा स्ट्राइक है तो इसका लाइन का ओरिएंटेशन किस तरीके से हमारा एक क्वाड्रेंट में हम करते हैं उसी को हम बोलते हैं बियरिंग। तो उसको किस तरीके से लिखेंगे, देखिए हमारा ये नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ है, ठीक है, तो हमारा किसके बीच में मौजूद है, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में मौजूद है। तो नॉर्थ से हम देखेंगे, नॉर्थ 45 डिग्री किस तरफ है, ईस्ट, तो नॉर्थ 45 डिग्री ईस्ट इस तरीके से हम यहाँ पर लिख देंगे। क्लियर है पूरा। और भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर ही, सपोज कीजिए ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा सपोज कीजिए 210 डिग्री आसपास है, तो हमारा ये हो गया नॉर्थ, आपको लिख सकते हैं नॉर्थ ये 210 डिग्री नॉर्थ 210 डिग्री और sorry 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 आप इसको ऐसे लिख सकते हैं साउथ, साउथ यहाँ से मेज़र कीजिए, साउथ यहाँ से 45 डिग्री होगा, तो साउथ 45 डिग्री वेस्ट, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ये हमारा क्या होगा, ट्रेंड का बियरिंग होता है, ठीक है। तो बियरिंग क्या हो गया समझ गए, एक क्वाड्रेंट के अंदर जो भी हमारा स्ट्राइक या लाइन जो मौजूद है उसका ओरिएंटेशन किस तरीके से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं उसको हमारा बोलते हैं बियरिंग। तो बियरिंग कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारा नॉर्थ भी लिख रहे हैं, किस तरीके से दोनों का यहाँ लिख रहे हैं, किस किस बीच मौजूद है, नॉर्थ 45 डिग्री ईस्ट। लेकिन वही अगर हम बात करें एजीमूथ का, तो एजीमूथ क्या होता है, जो एंगल हम मेजर करेंगे clockwise from true north, true north से ही, ठीक है। ट्रू नॉर्थ मतलब जैसे सपोज यहाँ पर ही हमारा है ये स्ट्राइक मौजूद है, तो स्ट्राइक से ये देखिए नॉर्थ ट्रू नॉर्थ से अगर मेजर करें क्लॉकवाइज के डायरेक्शन में तो हमारे कितना हो रहा है 45 डिग्री। और यहीं पर अगर हम बात करें, यहाँ पर अगर देखना होगा, यहाँ पर, यहाँ पर का हमें चाहिए लाइन क्या हो रहा है, तो यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से ट्रू नॉर्थ से ये मेजर करेंगे, ट्रू नॉर्थ से मेजर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सपोज कीजिए हमारा 200 डिग्री, तो बस ये हमारा 200 डिग्री ऐसे लिख देंगे। तो एजीमुथ को हम बस किस तरीके से लिख सकते हैं, बस अगर आप 45 डिग्री भी लिखते हैं तब भी चलेगा और 200 डिग्री लिखते हैं तब भी चलेगा। तो आप क्या बोलेंगे कि 45 डिग्री हमारा ट्रेंड का एजीमुथ है। एजीमुथ क्या होता है, बस हमारा वहाँ लिख दीजिए, आपको यहाँ पर ही नॉर्थ ईस्ट कौन सा डायरेक्शन में सब लिखने का कुछ भी दरकार नहीं है, बस आप यहाँ पर ही 45 डिग्री लिख दीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि 360 डिग्री के अंदर हमारा ही ये मौजूद रहता है। 360 डिग्री के अंदर टोटल 360 डिग्री है, टोटल 360 डिग्री है ना, तो इसके अंदर ही हमारा ये आएगा। तो 45 डिग्री भले यहाँ पर आए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सपोज 100 डिग्री हो गया, उस तरीके से यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आइएगा तो कितना two hundred eighty degree, two hundred degree इस टाइप से आसपास कुछ आ जाएगा। तो आप यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। तो एजीमुथ क्या हो गया, जो भी एंगल हमारा क्लॉकवाइज ट्रू नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर किया जाता है और बस नॉर्मली ऐसे खाली नंबर लिख देंगे two forty five degree, two hundred degree, ये हमारा ट्रेंड का एजीमुथ हो गया। समझ में आ गया। बियरिंग कैसे लिख रहे थे, बियरिंग में हमें नॉर्थ और ईस्ट दोनों डायरेक्शन स्पेसिफाई करना पड़ रहा था, लेकिन एजीमुथ में क्या हो गया, हमारा सिर्फ फोर्टी फाइव डिग्री और टू हंड्रेड डिग्री लिख दिए, काम खत्म, ठीक है, पूरा क्लियर हो गया। अब इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन क्या होता है देखिए। सो, अगर आप यहाँ पर एक दीवार है, ठीक है, ये एक दीवार मौजूद है, ये दीवार के ऊपर आपको चढ़ना है तो आप कैसे चढ़िएगा, स्पाइडरमैन तो है नहीं पुतक पुतक के चढ़ जाइएगा, तो आपको क्या एक सीढ़ी का दरकार पड़ेगा। अब सीढ़ी को आप पूरा सीधा तो रखिएगा नहीं, सीढ़ी को एक एंगल में यहाँ पे रखना पड़ेगा, तो इसी को बोलते हैं जो एंगल बना हमारा ये वर्टिकल लाइन और यहाँ पर ये जो हमारा लाइन ऑफ इंटरेस्ट जो बना, ये जो हमारा है, ये जो इसके बीच में है ना, इसी को हम बोलते हैं इंक्लाइंड हो गया, मतलब टेढ़ा करके आप लगाए हो, बस वही इंक्लिनेशन हो गया, उतना ही समझ लीजिए, ठीक है। तो हम किस तरीके से how will we measure attitude of plane and line, यहाँ पर ही होगा how will we measure attitude of plane and line, किस तरीके से मेजर करेंगे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब तो हम जान गए ना attitude of plane attitude line क्या होता है, क्या मतलब, तो उसको हम किस तरीके से मेज़र करेंगे। तो उसको मेज़र करने के लिए हमारा दो चीज़ का दरकार होता है। Attitude of plane को मेज़र करने के लिए हमारा दो चीज़ का दरकार होता है, सबसे पहला है स्ट्राइक और एक है डीप। और फिर एटीट्यूड ऑफ लाइन को मेज़र करने के लिए हमारा तीन चीज़ का दरकार होता है, प्लंज, प्लंज डायरेक्शन मतलब ट्रेंड, और हमारा पिच और रेक, जिसमें आज हम सिर्फ कवर करेंगे Attitude of Plane, मतलब सिर्फ स्ट्राइक और डीप को आज हम कवर करने वाले हैं। तो Attitude of Plane में हमारा स्ट्राइक आ गया, फिर डीप, डीप में हमारा दो पार्ट आ जाएगा, जो कि हमारा डीप का दो कंपोनेंट होता है, एक मैग्नीट्यूड और एक डायरेक्शन, जिसमें हमारा ट्रू डीप और अपेरेंट डीप आ जाएंगे, ठीक है। तो वो डीप का दो कंपोनेंट वो अलग चीज़ है, वो हम नीचे देखेंगे किस तरीके से लिखते हैं, लेकिन डीप होता है दो टाइप का, ट्रू डीप और अपेरेंट डीप होते हैं, ठीक है। तो फिर स्ट्राइक, सबसे पहले देखते हैं कि स्ट्राइक आखिर होता क्या है। ये जो लाइन है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, आप इसको अच्छे तरीके से ध्यान दीजिएगा कि स्ट्राइक क्या है। ये एक इमेजिनरी, कोई सा भी ख्वाब बुन लो तो कोई सा भी ख्वाब में एक लाइन टान दो आप, तो लेकिन वो कैसा होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल, हम्म, हॉरिजॉन्टल और एक डायरेक्शनल लाइन होना चाहिए, मतलब उसका कुछ डायरेक्शन होना चाहिए। तो it is an imaginary horizontal direction line, मतलब ट्रेंड एक। तो और ये किसके किसके बीच में होना चाहिए, जैसे हमारा एक इंक्लाइंड बेडिंग प्लेन है, एक इंक्लाइंड मतलब कुछ एक तो बेडिंग प्लेन जो इंक्लाइन है मतलब टेढ़ा है, ठीक है, बेडिंग जो है टेढ़ा है इस टाइप से, हम्म, तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, उसमें जब हमें एक, एक इमेजिनरी हॉरिजॉन्टल लाइन इस पर अगर हम बना देंगे, इमेजिनरी हॉरिजॉन्टल लाइन, तो उस इमेजिनरी हॉरिजॉन्टल लाइन को हम क्या बोलते हैं, स्ट्राइक बोलते हैं। क्लियर हो गया। स्ट्राइक क्या होता है, हमारा एक इमेजिनरी हॉरिजॉन्टल लाइन कहाँ पर हम बना रहे हैं, एक इंक्लाइंड बेडिंग प्लेन पे, हम्म, समझ गए।
फिर हमारा फिर जानते हैं और एक तो स्ट्रक्चरल बियरिंग क्या होता है। यहाँ पर यह पूछा जा सकता है कि स्ट्रक्चरल बियरिंग एक तो टर्म है, तो ये क्या होता है, angle between strike and any line of interest. तो ये हमारा स्ट्राइक हुआ, हम्म, और इसके बीच में कोई भी एंगल हम बना रहे हैं, ओके। तो जैसे आप सीढ़ी पे यहाँ पर चढ़ रहे थे, ये हमारा दीवार था, यहाँ पर सपोज ये स्ट्राइक इसका हो गया, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ही उसका एंगल यहाँ पर ही बनाएंगे। सीढ़ी जब बनेगा तो सीढ़ी के बीच में यहाँ पर ही रहेगा कि नहीं, यहाँ एंगल इसका बना है तो टेढ़ा टाइप का हुआ, तो ये जो एंगल इसके बीच में बना, ये जो दीवार और जो सीढ़ी के बीच में जो एंगल हमारा बना, जितना एंगल, उसको हम क्या बोल रहे हैं, हमारा स्ट्रक्चरल बियरिंग बोलते हैं। तो angle between strike and any line of interest, उसे हम क्या बोल रहे हैं, स्ट्रक्चरल बियरिंग बोलते हैं। क्लियर है? तो हमारा डिप, फिर आते हैं हम डिप के ऊपर। तो डिप क्या होता है, डिप का हमारा दो कंपोनेंट है, हमारा पहला एक होता है मैग्नीट्यूड और एक होता है डायरेक्शन। तो मैग्नीट्यूड क्या मतलब, हमारा वहाँ पर डीप अमाउंट कितना है, डिप जो हो रहा है वो चीज़ उसका अमाउंट कितना है, वहाँ पर डीप अमाउंट देखेंगे। फिर डीप अमाउंट हमारा कहाँ से लेकर कहाँ तक वेरी करेगा, जीरो से लेकर 90 डिग्री तक हमारा डीप अमाउंट वेरी करता है। और डीप डायरेक्शन हमारा कब कब तक होगा, मतलब कैसा होगा, हमेशा ध्यान रखिए डीप डायरेक्शन हमारा हमेशा स्ट्राइक के परपेंडिकुलर रहेगा। हमारा डीप डायरेक्शन हमेशा स्ट्राइक के परपेंडिकुलर, स्ट्राइक सपोज ये है तो इसका परपेंडिकुलर ये, स्ट्राइक सपोज ये है तो इसका परपेंडिकुलर ये, किसी डायरेक्शन में होगा लेकिन हमेशा उसके परपेंडिकुलर होगा। पूरा दिमाग में गांठ बैठा लीजिए, ओके। फिर हमारे डिप हो रहा था, हमारा दो पार्ट था इसका डिप का, एक ट्रू डिप था और एक अपेरेंट डिप था। तो ट्रू डिप कब बोलेंगे और अपेरेंट डिप कब बोलेंगे, देखिए। तो ट्रू डिप, ट्रू डिप क्या होता है, स्ट्राइक, सपोज ये हमारा स्ट्राइक है ना, स्ट्राइक से बिल्कुल 90 डिग्री पे जो एंगल होगा, बिल्कुल 90 डिग्री, हम्म, तो उसको हम बोलते हैं ट्रू डिप। तो स्ट्राइक से बिल्कुल जो 90 डिग्री पे हो रहा है उसे हम क्या बोले, ट्रू डिप बोल रहे हैं। और इसको छोड़ के, ट्रू इसको छोड़ के जो भी एंगल यहाँ पर बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, एपेरेंट डिप बोलेंगे। मतलब स्ट्राइक से अदर देन 90 डिग्री एंगल, उस जीरो से 90 डिग्री के बीच जो भी एंगल हो उसको हम क्या बोल रहे हैं, एपेरेंट डिप बोलते हैं। तो हमारा अगर ये जो एपेरेंट डिप है, ये अगर स्ट्राइक, स्ट्राइक के बिल्कुल अगर परपेंडिकुलर हुआ, तो देखिए यहाँ पर ही स्ट्राइक के अगर हमारा बिल्कुल परपेंडिकुलर एपेरेंट डिप होता है तो उस दौरान एपेरेंट डिप और ट्रू डिप जो होंगे हमारा दोनों बराबर हो जाएंगे, ठीक है। सॉरी सॉरी अलॉन्ग परपेंडिकुलर बोला है ना, तो स्ट्राइक, स्ट्राइक ये है तो स्ट्राइक के परपेंडिकुलर कौन सा हुआ, ये हुआ। मतलब यहाँ पर ही अगर हमारा ट्रू डिप, ये अपेरेंट डिप है तो उस दौरान क्या हो रहा है, अपेरेंट डिप और ट्रू डिप दोनों हमारा बराबर हो जाएंगे। अगर वही हम बात करें, हमारा अपेरेंट डिप जो है अगर वो स्ट्राइक के बिल्कुल पैरेलल रहेगा, हम्म, अगर हमारा अपेरेंट डिप जो है अगर बिल्कुल वो स्ट्राइक के बिल्कुल पैरेलल रहेगा तो उस दौरान हमारा स्ट्राइक कितना होता है, हमारा इसमें जीरो डिग्री होगा, तो स्ट्राइक भी अपेरेंट डिप भी कितना होगा हमारा, जीरो डिग्री हो जाएगा। क्लियर है? नाउ हमारा किस तरीके से हम स्ट्राइक डिप को उसको रिप्रेजेंट करते हैं, किस तरीके से लिखते हैं।
सपोज कीजिए अभी आपके सर बता दिए, वहाँ पर मेज़र करके खुद कंपास से मेज़र किए और बोले कि देखो इसका स्ट्राइक ये है, इसका डीप ये है, यहाँ पर डीप अमाउंट इतना है, डीप डायरेक्शन इतना है, इसको, इसको कॉपी में लिखो। तो आप किस तरीके से उसको लिखोगे? देखो आपके सर क्या बोलेंगे, हमारा स्ट्राइक कितना है, स्ट्राइक सर बोल सकते हैं 45 डिग्री बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर साउथ 45 डिग्री ईस्ट ही बोल सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, हमारा इस तरीके से बनाएंगे, यहाँ पर ही साउथ 45 डिग्री ईस्ट सर बोलेंगे जब, तो इस तरीके से आप यहाँ पर ही बनाएंगे, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ सब लिख के यहाँ पर ही कितना साउथ, साउथ से 45 डिग्री, साउथ 45 डिग्री, यहाँ पर मतलब यहाँ से इतना कितना 45 डिग्री हो गया, ठीक है। तो साउथ 45 डिग्री ईस्ट हमारा यहाँ पर ही अब बना दिए, तो ये हमारा क्या हो गया, स्ट्राइक का काम खत्म हो गया। फिर आपके सर बोल सकते हैं उसका डीप अमाउंट लिखो, हम्म, डीप अमाउंट कितना, सपोज सर बोले डीप अमाउंट हमारा 30 डिग्री है, हम्म, तो 30 डिग्री हमारा इस तरह भी हो सकता है, इस तरह भी हो सकता है, ठीक है। अभी तक आपको समझ में नहीं आया डीप अमाउंट किस तरह के है, तो आप अभी तक ठीक से बता नहीं सकते। लेकिन फिर आप बोलेंगे डीप डायरेक्शन सर किस तरह पे आप पूछेंगे, तो सर क्या आप बोलेंगे कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ हमारा डीप डायरेक्शन है, तब आप जो है हमारा डीप अमाउंट किस तरफ बनाएंगे, हमारा डीप अमाउंट का डायरेक्शन जो होगा इस तरफ होगा, और हमारे ये 30 डिग्री आप वहाँ पर ही बनाएंगे इस तरीके से। समझ में आ गया? तो सबसे पहले आप ध्यान में याद रखिएगा, जब भी हम स्ट्राइक और डीप को लिखते हैं तो सबसे पहले हम स्ट्राइक लिखते हैं, फिर डीप लिखते हैं, और डीप डायरेक्शन और डीप अमाउंट और डीप डायरेक्शन दोनों को इस तरीके उलट पुलट भी लिख सकते हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट एक होता है, पूरा एक रूल है कि हमारा डीप अमाउंट जो होता है वो सिर्फ 2 डिजिट में होगा, मतलब 30 डिग्री, और हमारा डीप डायरेक्शन, डीप डायरेक्शन हम उसको भी लिख सकते हैं, उसको भी ऐसे में लिख सकते हैं, तो आगे उसको देखेंगे, अभी उसको बाद में देखते हैं, ठीक है, समझ गए? तो आगे देख लेंगे, ठीक है, उसको छोड़ा नहीं हूँ मैं, ध्यान में रखिएगा, आगे बताऊंगा आपको अच्छे तरीके से। तो एक रूल है, we always have to represent both dip amount and dip direction together, एक साथ। किसी भी आपको एक ठो यहाँ पर ही सोचेंगे 30 डिग्री बोल के मैं ख़त्म कर देता हूँ, ऐसा नहीं होता है। हमेशा डीप अमाउंट और डीप डायरेक्शन दोनों आपको एक साथ लिखना पड़ेगा, वरना आप जान नहीं पाएंगे किस तरह डीप कर रहा है वो, ठीक है, तो आपका गलत हो जाएगा। ओके फाइन, तो यहाँ पर ये अच्छे तरीके से हम समझते हैं। यहाँ पर मैं आपको क्या बताया था कि हमारा स्ट्राइक देखिए कितना है, साउथ 45 डिग्री ईस्ट, किस तरीके से साउथ है ये, ईस्ट ये है, ठीक है, तो इसके बीच में हमारा आ रहा है, तो यहाँ से मेजर किए तो साउथ 45 डिग्री हमारा ये आया, तो साउथ 45 डिग्री ईस्ट की तरफ जा रहा है, तो हमारा साउथ 45 डिग्री ईस्ट यहाँ पर हम उसको बोलेंगे, स्ट्राइक हमारा उतना है। और हमारा डीप अमाउंट हम कितना लिखे थे, 30 डिग्री। क्यों, हमारा इस तरफ भी हो सकता था, लेकिन हमारा जो डीप डायरेक्शन था हमारा नॉर्थ ईस्ट की तरफ था, इसलिए हम इसको इस तरफ किए और हमारा कितना आ गया यहाँ पर ही। ओके, तो आप यहाँ पर ही समझ सकते हैं डीप अमाउंट 30 डिग्री हो गया और डीप डायरेक्शन नॉर्थ ईस्ट है। क्लियर है पूरा। नाउ हम किस तरीके से स्ट्राइक को लिख सकते हैं, बियरिंग के वे में लिखें तो हम इसको कैसे लिखेंगे, साउथ 45 डिग्री ईस्ट लिख सकते हैं, ठीक है, साउथ 45 डिग्री ईस्ट लिख सकते हैं। और फिर एजीमुथ के अकॉर्डिंग लिखें तो एजीमुथ के अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे, यहाँ से हमारा ट्रू नॉर्थ से होता है ना, ट्रू नॉर्थ से मेज़र करेंगे हम इसको इतना, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, ये कितना हो गया हमारा, ये 135 डिग्री हो गया। हम्म, तो यहाँ पर आप एजीमुथ के वे में लिखेंगे तो 135 डिग्री भी आप लिख सकते हैं स्ट्राइक। ये हम स्ट्राइक को रिप्रेजेंट करने का दो तरीका बताया आपको। बियरिंग के अकॉर्डिंग लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, साउथ 45 डिग्री ईस्ट लिखेंगे, और एजीमुथ के अकॉर्डिंग लिखेंगे तो किस तरीके से लिखेंगे, ट्रू नॉर्थ से हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करते हैं, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा कितना हो गया, हमारा ये होता है 135 डिग्री। तो नॉर्मली आप 135 डिग्री पे लिख सकते हैं। नाउ हमारा डिप को मेजर करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए भी दो तरीका हमारा मौजूद है। तो डिप में हमारा क्या आता है, डिप अमाउंट और डिप डायरेक्शन दोनों को हमारा रिप्रेजेंट करना होता है। तो डिप अमाउंट तो हमें पता है, डिप अमाउंट तो सेम ही होगा, डिप अमाउंट कितना हो रहा है हमारा वो थर्टी डिग्री, लेकिन डिप डायरेक्शन को हम दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और हमारा डिप डायरेक्शन जो होता है हमेशा, सॉरी डिप डायरेक्शन को हम आ, दो दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो डिप डायरेक्शन जो होता है हमेशा स्ट्राइक के 90 डिग्री रहेगा, मतलब स्ट्राइक के हमेशा परपेंडिकुलर रहता है, पहले मैं बता चुका हूँ। तो देखिए स्ट्राइक कौन सा हमारा है, स्ट्राइक हमारा ये था, हम्म, तो इसके परपेंडिकुलर मतलब हमेशा इधर तरफ या फिर इधर, लेकिन हमारा डिप डायरेक्शन इधर था तो इसलिए इसको हम इधर लिखें। अब जब इधर लिखिए तो इसको देखिए हमारा कैसे लिखेंगे, नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट भी आप लिख सकते हो, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट आप लिख दिए, डीप डायरेक्शन है, समझ में आ गया। और एक तरीका हमारा है ये 45 डिग्री, 45 डिग्री दिख रहा है, तो इसको क्यों लिखे हम, सो इसको ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमारा 135 डिग्री दिख रहा है, तो 135 डिग्री हमारा किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ हम जा रहे हैं। तो उस टाइम हम क्या करेंगे, 135 से 135 डिग्री जो है इससे हम 90 डिग्री माइनस कर देंगे, वही जो हमारा वैल्यू आएगा वहाँ से कितना आया, साउथ 45 डिग्री आसपास कुछ आएगा, ठीक है। तो हमारा वो कहाँ होगा, ऑब्वियसली यहाँ पर आसपास होगा, तो हमारा वो डीप डायरेक्शन हो जाएगा। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं हमारा 045, मैं आपको बताया था ना डीप, देखिए यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट है वो वाला कि डीप अमाउंट, डीप अमाउंट हमारा इसको दो वर्ड में भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन डीप डायरेक्शन जो हमारा ये 45 डिग्री आया उसको हमारा अगर वो 45 डिग्री वो भी दो डिजिट में आ रहा है तो उसको हमारा ये करने के लिए हम उसको तीन डिजिट आगे में जीरो लगा देते हैं, तो उससे हमारा तीन डिजिट हो गया। तो हमारा डीप अमाउंट हमेशा दो डिजिट में हम लिखेंगे और डीप डायरेक्शन हमेशा तीन डिजिट में। फिर सवाल बताता हूँ, वहाँ पर ध्यान दीजिए कि हमारा इसको ठीक से ध्यान से देखिए, हाँ कि और एक बार एक मिनट, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ से यहाँ तक हमारा यहाँ पर मेज़र करेंगे कितना होगा, ये 135 डिग्री होगा। तो 135 डिग्री से हमारा किस तरफ मेज़र करना है, थर्टी, थर्टी डिग्री इस तरफ बोला है, ठीक है। तो 135 डिग्री से हमारा 90 माइनस कर देते हैं, तो 90 माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, हमारे आसपास 45 डिग्री। तो 45 डिग्री कहाँ होगा, इस तरफ होगा। तो इसलिए हमारा यहाँ पर क्या हो गया, डीप डायरेक्शन जो है नॉर्थ ईस्ट की तरफ हमारा मेनली हमें पता चल जाएगा किस तरफ 45 डिग्री हो गया। तो 45 डिग्री को हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, हमारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं तीन डिजिट से। तो इसके आगे यहाँ पर ही डीप डायरेक्शन को, डीप डायरेक्शन रिप्रेजेंट करने के लिए हमें तीन डिजिट का दरकार होता है। तो अगर 45 डिग्री बस है तो उसके आगे हम जीरो लगा दिए, ठीक है, क्लियर है। तो अगर वही अगर हमारा डीप डायरेक्शन सपोज इस तरफ रहता, ठीक है, डीप अमाउंट इस तरफ 35 डिग्री, डीप डायरेक्शन इस तरफ रहता, तो उस टाइम हम क्या करते, उस टाइम हम 135 में 90 डिग्री प्लस कर देते, 135 में 90 डिग्री हम प्लस कर देते, तो कितना हो जाता, 135 प्लस 90 कितना हो गया, टू ट्वेंटी फाइव आसपास, ठीक है। तो आप इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कैसे बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, अच्छे तरीके से समझ में आ गया ना। तो we can determine dip direction just by seeing the strike and dip amount, ठीक है। तो अगर कैसे बोल रहा हूँ मैं, जैसे देखिए हमारा स्ट्राइक सपोज कितना बोला है, हमारा कितना है स्ट्राइक साउथ 45 डिग्री ईस्ट बोला है, साउथ 45 डिग्री ईस्ट बोला है, आप यहाँ पर ही बना सकते हैं। फिर डिप अमाउंट हमारा कितना बोला है, हम्म, डिप अमाउंट हमारा बोला है सपोज 30 डिग्री, 30 डिग्री बोला है तो 30 डिग्री हम कहाँ पर प्रेजेंट होगा, ऑब्वियसली हमारा डिप अमाउंट जो होगा यहाँ पर 30 डिग्री इधर आसपास ही होगा। तो इस तरीके से आप देख के पता लगा सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट किस तरफ हमारा डिप डायरेक्शन मौजूद है। तो क्लियर है ना। सो, यहाँ पर हम लेक्चर ख़त्म करते हैं। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम Attitude of Planar features के रिलेटेड हम जितना भी न्यूमेरिकल मौजूद है कुछ उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल हम अच्छे तरीके से सॉल्व करेंगे। ओके, सो अगर आपको ये क्लास अच्छा लग रहा है, अगर आप इसे सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक और subscribe करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ यहाँ पर ही मुझे इन्फॉर्म कीजिएगा, मैं आपको वहाँ पर डाउट क्लियर करवा दूँगा। Okay, so thank you very much for your patience.